आप लोग पाप नहीं जानते। पाप क्या होता है, पाप किसे कहते हैं? 6 अरब आदमी में शायद 6 आदमी जानते हो पाप किसे कहते हैं। बड़ी बड़ी परिभाषाएं लिखी हैं शास्त्रों में, वेदों में। साच बरोबर तप नहीं, झूठ बरोबर पाप, नहीं असत्य सम पातक पुंजा। कहीं किसी चीज को पाप कहा है, कहीं किसी चीज को पाप कहा है, लेकिन वो सब परिभाषा हमको पसंद नहीं। हमारी परिभाषा सुनिए आप लोग। जितने क्षण आपका मन भगवान या महापुरुष में आसक्त है, उतने क्षण आप पाप नहीं कर रहे हैं। शेष सब समय आप केवल पाप ही कर रहे हैं। बहुत ध्यान से समझो, अनंत काल तक काम देगी ये परिभाषा। देखिए, माया के 3 गुण हैं, सात्विक, राजस, तामस। अगर आप तामस कर्म करते हैं वो पाप है ही है, उसको तो आप भी जानते हैं कि पाप है, चोरी डकैती कोई भी इस तरह की बात। और उससे अच्छा है रजोगुण। रजोगुण वाला कैसा होता है? अपने कमाते हैं, अपने खाते हैं, न ऊधो के लेने न माधव के देने। ये मनुष्य है ऐसा कहता है, ये रजोगुण है। और दूसरे के उपकार के लिए भी देते हैं, दान भी करते हैं, ये सत्वगुणी है। तो सत्वगुण का फल स्वर्ग, रजोगुण का फल मृत्युलोक और तमोगुण का फल नरक। लेकिन तीनों नश्वर हैं, इसलिए तीनों पाप हैं। ये तीनों का मतलब एक शब्द में बोलिए, माइक। माइक एरिया में आपके मन का अटैचमेंट जहां भी हुआ वो सब पाप है। अरे अपनी मां से प्यार कर रहे हैं, ये पाप है। हाँ, अपनी बीबी से प्यार कर रहे हैं, अपने पति से कर रहे हैं, अपनी बेटी से कर रहे हैं, अपने बेटे से कर रहे हैं, ये पाप है। हाँ, पाप माने जो गंदा है, जिसका अंतःकरण गंदा है, उसको मन में लाना तो मन और गंदा होगा। बड़ी सीधी सी परिभाषा है। हमारा मन ऐसे ही अनादिकाल से गंदा है, उसको शुद्ध करना है। और हम जहां मन का अटैचमेंट कर रहे हैं, अगर वो गंदा है, अशुद्ध है, माइक है, तो वो हमारे अंतःकरण में आएगा और गंदा कर देगा। वो मां हो, बाप हो, भाई हो, बहन हो, बीबी हो, पति हो, कोई हो। ये अंतःकरण एक गंदा कपड़ा है, इसको शुद्ध जल से धोगे तो गंदगी मिटेगी, और अगर अशुद्ध जल से, गंदे जल से धोगे तो और गंदा होगा। तो चाहे वो स्वर्गलोक का देवता हो, चाहे वो मृत्युलोक का मनुष्य हो, और चाहे नरक लोक का हो, कोई भी हो, जो माया के अंडर में है उससे प्यार करने पर मन और अशुद्ध हो जाएगा। इसलिए वो भी पाप, स्वर्ग वाला कार्य भी पाप, और मृत्युलोक वाला तो पाप है ही है। इसीलिए भगवान ने कहा है गीता में, ध्यान दो, सर्वधर्मान परित्यज्य मामेकम शरणम ब्रज। सब धर्मों को छोड़ दो और मेरी शरण में आ जाओ। तो महाराज धर्म को छोड़ने से पाप लगेगा ना। वेद कहता है धर्मान न प्रमदितव्यम सत्यान न प्रमदितव्यम। धर्म छोड़ोगे तो पाप लग जाएगा। तो भगवान ने उसके उत्तर में कहा, अहं त्वाम सर्व पापेभ्यो मोक्षयिष्यामि मा शुचा। पूरी बुद्धि लगाओ सब लोग, मैं सब पापों से बचा लूंगा, मुक्त कर दूंगा। तो क्यों जी, अगर भगवान पापों से मुक्त कर देंगे तो पुण्य रह जाएगा, और जब पुण्य रह जाएगा तो फिर 84 लाख में घूमेगा वो, स्वर्ग में जाएगा, मुक्त कैसे होगा? भगवान ने तो कहा कि सर्व पापेभ्यो, भगवान को कहना चाहिए था सर्व पापेभ्यो पुण्येभ्यो।
दोनों से मुक्त कर दूंगा, तब जीव मुक्त होगा। सुकृत दुष्कृते धुनुते, वेद कहता है, उसका पुण्य और पाप दोनों पाप है, दोनों को समाप्त कर देंगे। यानी पाप शब्द से पुण्य भी ले लिया श्री कृष्ण ने। अर्जुन से कहा कि समस्त पापों से, माने पापों से पुण्यों से, तुमने जो अच्छे कर्म किए हैं उसका भी तो बंधन है स्वर्ग जाने का। अच्छा कर्म करोगे तो भी बंध जाओगे, बुरा कर्म करोगे तो भी बंध जाओगे। अच्छा कर्म करने से स्वर्ग में सड़ोगे और बुरा कर्म करने से मृत्युलोक में, नरक लोक में घूमोगे, लेकिन मुक्त नहीं हो सकते। मुक्त तब होगे जब पुण्य पाप दोनों भस्म हो जाएं, तब मुक्त हो सकते हैं आप। तो पाप शब्द से वेद में पुण्य भी ले लिया, पुण्य भी पाप है, पाप भी पाप है। अर्थात सत्व गुण का कार्य पुण्य कहलाता है, वो भी पाप है क्योंकि वो बंधन कारक है। और रजोगुण का कार्य वो भी बंधन कारक है, और तमोगुण का कार्य वो भी बंधन कारक है, वो तो आप जानते ही हैं। इसलिए बुरा भी बुरा, अच्छा भी बुरा, अच्छा बुरा दोनों को छोड़कर केवल भगवान से प्यार करना, महापुरुष से प्यार करना, ये ना अच्छा है ना बुरा है। इससे समस्त पाप समस्त पुण्य भस्म हो जाएंगे। इसलिए यहां कह रहा है लेखक कि हमने अपने को देह माना तो माइक जगत में प्यार किया, करना पड़ेगा क्योंकि अपने को आत्मा मानते ही नहीं तो भगवान को क्यों मानेगा। तो संसार में जो माँ बाप, बेटा, स्त्री, पति, रसगुल्ला आदि संसार के सामान से प्यार किया तो वो गंदा था, माइक था, इसलिए हमारे अंतःकरण में वो सब आया और गंदा कर दिया, शुद्धि नहीं कर सका। अंतःकरण की शुद्धि के लिए शुद्ध वस्तु से प्यार करना होगा, और शुद्ध हरि हरिजन, और सब माया के अंडर में है। आ ब्रह्म भुवनालोका पुनरावर्तिनोर्जुन, ब्रह्मलोक तक जितने देवता देवी हैं सब माया के अंडर में है। इनमें कहीं मन का अटैचमेंट करोगे तो अंतःकरण और गंदा होगा। तो पाप माने सत्वगुण, रजोगुण, तमोगुण के आदमी, पर्सनैलिटी अथवा सामान, इनमें तुम्हारे मन का अटैचमेंट होगा तो उसका नाम पाप।